नमस्कार, BGT news देख रहे हैं आप, मैं हूं Yamlesh Vanjari और इस वक्त मैं मौजूद हूं लांजी नगर परिषद के अंतर्गत वार्ड नंबर पाँच मंडई टेकरी में। यह आदिवासी बैगाओं की बस्ती है और यहां पर 10 से 20 बैगा परिवार निवास करते हैं, जिनके स्वास्थ्य को लेकर यहां के पूर्व विधायक KishorSamrite के द्वारा जिला collecter बालाघाट से एक पत्र व्यवहार किया गया। आखिरकार इसके पीछे क्या वस्तु स्थिति है, यही जानने के लिए हम इस बस्ती में पहुंचे हुए हैं। आइए समझने का प्रयास करते हैं कि यहाँ निवासरत बैगा जनजाति के लोग लोगों की आर्थिक स्थिति कैसी है, कैसे इन्हें स्वास्थ्य का लाभ मिल रहा है और सरकार की तमाम जनकल्याणकारी योजनाओं का लाभ उन्हें मिल रहा है या फिर नहीं। ये जो पत्र जारी हुआ था, एक आप लोगों की आर्थिक स्थिति काफ़ी कमज़ोर है, काफ़ी परेशानी में आप लोग, स्वास्थ्य लाभ नहीं मिल पा रहा है, कितना इत्तेफाक रखते हैं ना पत्र से आप?
मांग के खाते हैं सर जी, ये तो सबको ही मालूम है।
अच्छा,
गरीब है, गरीबी रेखा है।
तो शासन की ओर से आप लोगों को कोई मदद, पोषण आहार की राशि मिलती है प्रति माह एक हज़ार रुपये?
बताइए का
पोषण आहार की राशि मिलती है क्या गवर्नमेंट की ओर से, जो पोषण आहार योजना चलाई जा रही बैगा जनजाति के लिए?
राशन कार्ड नहीं है सर जी, कुछ नहीं है, वो तो झोपड़ा पड़ा है।
अच्छा, राशन कार्ड भी नहीं है और क्या क्या नहीं है?
कुछ भी नहीं है, वो तो झोपड़ा सबको ही दिख रहा है।
वोटर लिस्ट में नाम है आपका?
जी हाँ, वोटर लिस्ट में नाम है।
अच्छा, वोट देने जाते हैं, लेकिन सरकारी योजनाओं का कोई लाभ?
बताइए का नहीं है।
आवास बना है प्रधानमंत्री आवास योजना का?
नहीं सर जी नहीं।
आ, अच्छा, ये बताइए मुझे कि आप लोग यहाँ पे मंडई टेकरी में कितने सालों से निवास करते हैं?
हाँ भाई, यहाँ पे तो आजाद दादा तो सबे मर गए।
तो फिर राशन कार्ड नहीं बना बोल रहे हैं आप, क्यों नहीं बना? क्या गए थे कहीं पर, आवेदन किए थे आपने? हम्म,
गए थे पंचायत में, लेकिन अभी चुनाव के कारण से नहीं बना।
क्या स्थिति आप लोगों की? स्थिति ठीक है, स्वास्थ्य ठीक है आप लोगों का?
हाँ।
इलाज वगैरह प्रॉपर मिल रहा है यहाँ पर?
हाँ।
तो क्या परेशानी क्या है आप लोगों को?
कुछ भी नहीं परेशानी है, मेरा आधार कार्ड नहीं बना है और मेरा खाता नहीं खुला है।
हम्म हम्म और मध्य प्रदेश सरकार की ओर से विशेषतः जो पीवीटीजी है, बैगा जनजाति के लोग हैं, उनको एक हज़ार रुपये की राशि हर माह दी जाती है, वो मिल रही क्या नहीं?
हाँ। नहीं मिलती।
नहीं मिल रही है।
नहीं।
आपको मिल रही है? आप एक हज़ार की राशि, पोषण आहार की राशि बैगा जनजाति के लोगों को जो गवर्नमेंट की ओर से मिलना है, वो
कैसा? अब तो वो सब बन चुका है मेरा जाते।
राशि मिल रही क्या नहीं? पैसा मिल रहा है कि नहीं हर महीने एक हज़ार रुपये पोषण आहार के लिए?
हाँ, मिलता है।
मिल रहा है। आपको मिल रहा है?
जी।
आपको नहीं मिल रहा है? आपको नहीं मिल रहा है। और कौन है? कितने परिवार यहाँ पे निवास करते हैं बैगाओं के?
अब पूरे बैगे
दस है, बीस है, कितने परिवार, बस्ती कितने परिवार की यहाँ पे बैगा की?
या सब छोटे से बड़े लग रहे हैं, पूरा बैगे का बस्ती है।
अच्छा।
हाँ, वो वो एक मरा रही, दो जन।
हम्म। तो ये जो गर्भावस्था वाली बात आई थी आप लोगों की बैगा महिलाओं की, तो आप लोग कोई परेशानी तो नहीं चिकित्सकों के यहाँ से उपचार को लेकर?
नहीं, कुछ भी परेशानी नहीं है।
हम्म आज स्वास्थ्य टीम यहाँ पे पहुंची है, आ, क्या परीक्षण हुआ, क्या बताया आप लोगों को?
बतीन का वो ये तो
स्वास्थ्य टीम आप लोगों का उपचार की है अभी, क्या बताया यहाँ पे?
मेरे को समझ रहा नहीं है।
नहीं समझ रहा है। तो प्रिमेटिव ट्राइब है ये लोग और ज़्यादातर ये लोग बोलने में असक्षम है क्योंकि इनकी आर्थिक स्थिति तो वैसे ही कमज़ोर रहती है। लेकिन यहाँ पर हमने जब वस्तु स्थिति को समझने का प्रयास किया तो स्वास्थ्य टीम यहाँ पर पहुँची हुई है। लगातार वो यहाँ के जो गर्भवती महिलाएं हैं बैगा समाज की, उनका उपचार कर रही है। लेकिन इनके सबसे बड़ी दुविधा और समस्या यही निकल कर सामने आ रही कि आज तक यहाँ पर निवासरत आदिवासी बैगा जनजाति के परिवारों का ना तो राशन कार्ड ठीक से बन पाया है और ना ही आधार कार्ड में नाम दर्ज हुआ है। ऐसी स्थिति में उन्हें सरकारी योजनाओं का जो लाभ मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है। देखना ये होगा कि आगे प्रशासन इस मसले पर क्या कुछ कदम उठाता है। यहाँ पर लांजी स्वास्थ्य केंद्र के बीएमओ मौजूद है। सर, बताएंगे नाम आपका?
डॉक्टर प्रदीप गेडाम।
क्या सूचना आपको मिली थी जिसके बाद आपकी टीम यहाँ पर पहुँची है?
सीएमओ साहब के माध्यम से सूचना मिली थी कि यहाँ पे आ, कुछ गर्भवती महिलाएं हैं और उनको स्वास्थ्य परीक्षण करना है और उनका जो पोषण आहार से संबंधित जो है अगर ज़रूरत पड़ती है तो आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की मदद से उनको मतलब पोषण आहार भी दिलाना है।
प्राइमरी जांच में क्या निकल कर सामने आया सर, क्या स्थिति इनकी?
स्थिति सभी की सामान्य है। लगभग यहाँ पे चार गर्भवती महिलाएं हैं, सभी की जांच की गई है और लगातार हमारी टीम जो है पिछले तीन दिन से लगातार यहाँ पे आ रही है और उनके पास पर्याप्त मात्रा में दवाइयाँ उपलब्ध हैं, सबको टीके लग चुके हैं, कार्ड बन चुका है और आज भी हमने जो है मैं स्वयं आकर के यहाँ पे जांच किया है और सभी महिलाओं की जांच किया है तो सभी स्वस्थ है।
हम्म। कुछ ऐसा प्रतीत हो रहा है कि पोषण आहार की कमी की वजह से इनके बच्चों पर कुछ आ, आ, गलत प्रकार का या अलग प्रकार का मतलब इम्पैक्ट पड़े?
नहीं नहीं, अभी सभी के हीमोग्लोबिन वगैरह जो जांच होती है वो सभी के सामान्य हैं और सभी के जो स्थिति जो है स्वास्थ्य से संबंधित स्थिति तो बिल्कुल सामान्य है।
हम्म। तो स्वास्थ्य संबंधी जो स्थिति है वो बिल्कुल ही सामान्य, ये कहना है बीएमओ डॉक्टर प्रदीप गेड़ाम का, जिन्होंने अभी-अभी यहाँ पर जो Baiga Tribe की महिलाएं हैं, जो गर्भवती है, उनका इलाज किया है और उनकी टीम यहाँ पर निरंतर दो दिनों से आ रही है। ये जानकारी हमें डॉक्टर प्रदीप गेड़ाम की ओर से दी गई है। आपका नाम क्या है?
धर्मदास।
धर्मदास। क्या परेशानी है आपको?
परेशानी सर मतलब तीन महीने हो गए मेरे को राशन नहीं मिला है। और मेरे हाँ सर।
तीन महीने से राशन नहीं मिला है। क्यों नहीं मिला है?
क्या मालूम सर।
पहले मिलता था?
पहले मिलता था सर हाँ।
अच्छा, और एक हज़ार की जो राशि आप लोगों को गवर्नमेंट की ओर से मिलती है वो मिल रही है?
नहीं अभी नहीं मिल रहा है सर।
कब से नहीं मिल रही है?
दो तीन महीने चार पाँच महीने हो गए सर।
चार चार महीने हो गए।
हाँ जी।
पता किए क्यों नहीं मिल रही है?
गए सर।
अच्छा, राशन नहीं मिल रहा है तो क्या स्थिति बन रही है आप लोगों की, खाने पीने की क्या स्थिति?
अरे सर खाने पीने की बहुत मजबूरी है सर।
मजबूरी है, कमाने वाले कोई नहीं है घर में।
जी हाँ। कोई नहीं है सर, दो ही प्राण है।
तो लांजी क्षेत्र के बैगा मोहल्ला यानी कि मंडई टेकरी में हम लगातार यहाँ के लोगों की वस्तु स्थिति जानने का प्रयास कर रहे हैं। जिस तरह से पत्र व्यवहार किया है पूर्व विधायक किशोर समरिते ने collecter से और इन परिवारों को आर्थिक मदद की मांग की है, आखिरकार उसके पीछे क्या कुछ कारण है, यही हम लगातार यहाँ पर समझ रहे हैं। यहाँ पर पहुँचने के बाद में वस्तु स्थिति वाकई में विपरीत नजर आ रही है। शासन प्रशासन की ओर से यहाँ के बैगा ट्राइबल्स जो है उन्हें अभी तक राशन कार्ड की योजना हो या फिर आधार योजना हो या फिर पोषण आहार की जो राशि मिलती है उसका लाभ यहाँ पर नहीं मिला है। शिकायत के बाद ज़रूर यहाँ पर पटवारी के माध्यम से सर्वे किया जा रहा है और साथ में स्वास्थ्य विभाग का अमला यहाँ पर जो गर्भवती Baiga Tribe की महिलाएं हैं उनका स्वास्थ्य परीक्षण किया जा रहा है। हमारे साथ इस वक्त यहाँ पर पटवारी मौजूद है, उनसे हम समझ लेते हैं कि प्रारंभिक जो सर्वे उनके द्वारा किया जा रहा है उसमें क्या कुछ निकल कर सामने आ रहा है। बताएंगे अभी आप यहाँ पर वस्तु स्थिति का जायजा ले रहे हैं बैगा मोहल्ले में, क्या स्थिति है यहाँ पर?
पूर्व विधायक समरीति जी ने जो पत्र लिखा था collecter साहब को, उनने उनका पत्र एसडीएम मैडम को आया और उनने मुझे निर्देशित किया कि जाकर के इनकी स्थिति देखिए, गर्भवती है, इनके मकान कच्चे हैं पक्के हैं, है ना, इनके राशन कार्ड बने हैं बने हैं या नहीं बने हैं, उनको सब पंचनामा लेकर के दीजिए, पात्र है या अपात्र है। अपन अन्य जो उनके विभाग है अपने क्या आंगनवाड़ी वगैरह से उनसे भी जानकारी मांग करके उनको जो भी राहत दी दी जाना है वो दी जाएगी।
बताया जा रहा है कि राशन कार्ड आधार कार्ड से अभी तक नहीं जुड़े हैं यहाँ के लोग, क्या वजह है इतना लंबे समय बाद भी ये जुड़ नहीं पाए?
क्या है कि ये इन लोगों को बताने के बाद भी इन लोग क्या मजदूर लोग हैं, भीख मांगने के लिए बाहर निकल जाते हैं, बताने के बाद भी इन लोग समझ नहीं पाते हैं, बार बार इनको बताना पड़ता है।
हम्म। तो हाँ,
और जी और अपने स्तर पे यदि मान के चले कि जातीय प्रमाण पत्र वाला कोई ऐसा मैटर आया तो हम लोग इनकी तत्काल अपन निराकरण
जाति प्रमाण पत्र सबके पास है,
सभी के पास में नहीं है, लेकिन जो भी लेके आते हैं अपनी जानकारी और दस्तावेज तो हम उनके जातीय प्रमाण पत्र बना करके दे देते हैं।
तो अभी हम उम्मीद कर सकते हैं कि बहुत जल्दी इनकी जो समस्याएं बताई जा रही है वो निराकरण हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल, जो भी अब इनके साथ में जो भी ऐसी कोई स्थिति बनती है तो हम लोग बराबर बिल्कुल दौड़ के आकर के इनकी पहली अपन हम अपने स्तर पे।
क्या इंद्रपाल मड़ावी ना, पटवारी हल्का नंबर आपका?
जी जी इंद्रपाल उन्नीस बटा साठ लांजी पटवारी।
तो पटवारी हल्का नंबर से इंद्रपाल मड़ावी जी मौके पर मौजूद थे, इनसे हमने चर्चा की। इन्होंने कहा है कि जिस तरह का पत्र व्यवहार हुआ है उसके बाद में वे यहाँ पर पहुंचकर एसडीएम मैडम को संज्ञान में लेकर निरंतर यहाँ के जो Baiga Tribe है उनकी वस्तु स्थिति का आकलन कर रहे हैं। साथ में उनके पास क्या कुछ दस्तावेजों की ज़रूरत है, उन्हें ज़रूरत महसूस हो रही है, इसका भी वे आकलन निरंतर कर रहे हैं। इस वक्त हम पूर्व विधायक किशोर समरिते के आवास पर मौजूद है और हमारे साथ किशोर समरिते मौजूद है। उनसे हम सीधा समझ लेते हैं कि उनके द्वारा जो पत्र व्यवहार किया गया उसके बाद जिस तरह से प्रशासन का अमला हो या स्वास्थ्य अमला हो या फिर महिला बाल विकास, इनकी लाइन लगी हुई है बैगा मोहल्ले में और निरंतर वहाँ पे सरकारी योजनाओं के बारे में और उनके जो डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई नहीं हो पाए थे उनको वेरीफाई करने का काम चल रहा है। किस तरह की परेशानी उनको झेलनी पड़ रही थी जिसको लेकर आपने पत्र व्यवहार किया collecter से?
देखिए, मैं अचानक उस मोहल्ले में पहुंचा तो मैंने देखा चार महिलाएं प्रेग्नेंट है, उनके पास ना रहने की व्यवस्था है ना खाने की व्यवस्था है। तो बड़ी एक तो ऐसी गरीब परिवार है वो लोग, उनके पास बीपीएल भी नहीं आज के समय में, सरकार ने राशन देने की व्यवस्था बंद कर दी। दूसरा, चारों प्रेग्नेंट महिला हैं, उनके पेट में बच्चा है, जब खाएंगे पिएंगे नहीं तो बच्चे तो कुपोषण के शिकार होंगे। और आर्टिकल 21 में सबको जीने का अधिकार है, तो वो बैगाओं के पास एक सरकार की जिम्मेदारी है, वो स्पेशल प्रोटेक्टिव कास्ट है, तो उसके लिए एक सरकार की व्यवस्था होती है। दूसरा, चार चार हज़ार रुपये जो होता है गर्भवती महिलाओं को सरकार, भारत सरकार का देने का व्यवस्था है, वो भी आपने नहीं दिया उनको, पोषण आहार नहीं दिया उनको, उनके पास रहने खाने सोने की व्यवस्था नहीं, तो एक बहुत ही गंभीर मैटर है। तो इस मामले में महिला बाल विकास अधिकारी को और स्वास्थ्य अमले को और भी जो लोग जिम्मेदार हैं उन सबके खिलाफ कार्रवाई होना चाहिए।
आधार कार्ड, राशन कार्ड और पट्टे की भी समस्या देखने मिली है नगर परिषद में, चूँकि आपका अध्यक्ष रहे हैं, तो क्या आप लोगों ने कोई प्रयास नहीं किया ये बातें?
दे, <clears throat> देखिए, पट्टा देने का काम राज्य सरकार का होता है, नगर परिषद का नहीं होता है। एक सौ जो नगर परिषद के अंतर्गत सड़क, बिजली, पानी, स्कूल, अस्पताल, उससे ज़्यादा कुछ नहीं, सफाई है।
नहीं, जो नगर परिषद के अंतर्गत है,
और प्रधानमंत्री
तो इस अव्यवस्था पर क्या कहेंगे जो अभी तक उनका पट्टा नहीं मिला, राशन कार्ड नहीं बना, आधार कार्ड नहीं बना?
पट्टे में ये है कि जो पट्टा बना है इनका सबसे पहले बना था शिवराज की सरकार में, राज्य सरकार ने फ़ोटो लगाई शिवराज का। <clears throat> उसके बाद दूसरी सरकार आई कमलनाथ की, फिर सरकार ने पट्टे पे फ़ोटो बदला कमलनाथ का लगाया, फिर उसके बाद फिर सरकार आई शिवराज की, फिर सरकार ने फ़ोटो का फ़ोटो बदला। तो ये जो सरकारें बीच बीच में तीन साल में गिरी है और सरकार वो चाहती है कि जो पट्टा वो मुख्यमंत्री की फ़ोटो का लगा हुआ होना चाहिए, तो इस मामले में पूरे पट्टे उलझे। दूसरी बात, अभी हमारी तैयारी वहाँ पे दूसरे तरह की, वार्ड नंबर एक, दो और पाँच में जितने भी जो गरीब लोग हैं उनको A H P urban housing plan जो है उसमें दस दस मंजिल की जो बिल्डिंगें बनेगी और छः छः सौ फ्लैट बनेंगे उसमें, तो ये सबको वहाँ से निकाल कर फ्लैट में डालना है, क्योंकि हमको इस गांव का शहरीकरण करना है। इसको एकदम ऐसा गांव नहीं दिखाना है कि मतलब एक ग्राम पंचायत है और यहाँ पे सुविधा नहीं है, तो इसको हमको बनाना है। और अभी तो पाँच साल ही हुआ है ढंग से उसको, और उसमें बीच में दो ढाई साल तो कोरोना का चला गया, तो ये सब परिस्थिति। और दूसरा, प्रशासन का बिल्कुल भी सहयोग नहीं है नगर परिषद को। वो चाहते हैं कि यहाँ पे बिल्कुल काम ना हो, बिल्कुल डेवलपमेंट ना हो, यहाँ पे गरीबी दिखे, भुखमरी दिखे बिल्कुल। तो यही नज़ारा आपने देखा अभी बैगा मोहल्ले में।
हम्म, अभी चुनाव भी है, आपके उम्मीदवार भी पूरे पंद्रह वार्डों में, तो क्या नीति लेकर आप मतलब चुनाव में है इस बार?
<clears throat> हमने घोषणा पत्र बनाया है, घोषणा पत्र कल परसों में आ जाएगा, उसमें सारी चीज़ें हैं, तो वो आपको दिखेगा। सबसे पहले तो खुली नालियों से मुक्ति है शहर की। दूसरा, बिजली का आपने देखा हुआ जाल फैला हुआ है बिल्कुल, तो हमने बोला पूरे गांव में अंडरग्राउंड बिजली हम करेंगे।
और सारे वार्डों का डेवलपमेंट है, उसमें बहुत सी चीज़ें हैं।
आप एक आरोप भी लगा रहे कि शासन का सहयोग नहीं मिल पा रहा है, ऐसी स्थिति में कैसे संकल्पनाएं पूरी हो सकती है?
देखिए, शासन का सहयोग नहीं है तो लड़ेंगे ना उसके लिए, धरना है, प्रदर्शन है, उसके बिना सरकार कोई उसकी मोनोपोली थोड़ी चलेगी, उसके उसका राज थोड़ी है कि बिल्कुल वो चाहेगा तो कॉन्स्टिट्यूशन का वायलेशन करते हैं तो लड़ाई होगी। पिछले दो चार पाँच सालों में हमने सरकार से पोलाइटली बात की, मैंने कभी भी आक्रोशित हो गया किसी तरह से धरने प्रदर्शन की बात नहीं, क्योंकि क्योंकि हमारी जो माँ है काफ़ी बुजुर्ग है, तो हमने बोला भाई चलो बुजुर्ग महिला है उसका भी सम्मान रहना चाहिए। लेकिन अब सरकार से जनता के हितों में पूरी तरह संघर्ष होगा।
जिन Baiga Tribe की मैं बात कर रहा था वो आर्टिकल 342 के क्रमांक तीन में नोटिफाइड है Baiga Tribe के तौर पर। इनको सरकार एक तरफ राष्ट्रपति का दत्तक पुत्र कहती है, पीवीटीजी का इनको दर्जा मिला है, इसके बावजूद उनकी जो वस्तु स्थिति है वो काफ़ी दयनीय बनी हुई है। आर्थिक स्थिति हो, सामाजिक स्थिति हो या फिर स्वास्थ्य की स्थिति हो, सब में कहीं ना कहीं बिल्कुल ही एक अलग प्रकार की कमी देखने मिली। लिविंग स्टैंडर्ड बिल्कुल भी लो लेवल का है। ऐसी स्थिति में आप क्या अपील करना चाहेंगे शासन प्रशासन से?
देखिए, सरकार का, भारत सरकार जहाँ पे बैगा परियोजना है, राज्य सरकार जहाँ बैगा परियोजना जो स्पेशल प्रोजेक्ट है, लांजी उस स्पेशल प्रोजेक्ट में शामिल नहीं है। लांजी की कोई भी ग्राम पंचायत उस स्पेशल प्रोजेक्ट में शामिल नहीं है। और तो जो बैगाओं को मिलने वाला लाभ है इस इलाके में बिल्कुल नहीं मिल पा रहा है। वो तो जब मैं एमएलए था उस समय देवरबेली में जो पढ़े लिखे बैगा थे, मैंने स्पेशल उनको नौकरी लगवाई कि पाँचवीं, आठवीं, दसवीं तक के जो पढ़े लिखे बैगा थे, ये यहाँ पे भी सरकार से लड़ना पड़ेगा, सारी हो जाएगी, कोई बात नहीं है, सब होगा, पूरा काम होगा, सब गरीबों का कल्याण होगा।
तो ये थे पूर्व विधायक KishorSamrite, जिनके एक लेटर से हड़कंप मचा हुआ है। लांजी नगर परिषद के वार्ड नंबर पाँच में इन्होंने collecter बालाघाट से एक पत्र व्यवहार किया आदिवासी बैगा महिलाओं की वस्तु स्थिति को लेकर, जिनकी सेहत काफ़ी ख़राब बताई जा रही थी। हालांकि हम जब मौके पर पहुंचे तो स्वास्थ्य अमला हो या फिर महिला बाल विकास का अमला और राजस्व का अमला, तीनों ही अमला यहाँ पे सेवा में जुट गया है। अब देखना यह होगा कि शासन प्रशासन के द्वारा KishorSamrite के लेटर के ऊपर जो कार्रवाई शुरू की गई है उसका कितना कुछ असर आने वाले दिनों में दिखाई देता है और सरकारी योजनाएं का कितना लाभ यहाँ के बैगा परिवारों को मिल पाता है। BGT news के लिए Yamlesh Vanjari.